नमस्कार, आप देख रहे हैं AjayaBharat और मैं हूं आपके साथ शिप्रा। बिहार के CM Nitish Kumar ने EVM मशीन का समर्थन किया है। पटना में CM Nitish Kumar ने कहा कि EVM बिल्कुल ठीक है, अगर सभी बूथों पर इस EVM मशीन के साथ वीवीपैट लगा दिया जाए तो समस्या नहीं होगी।
CM Nitish Kumar ने बुधवार को कहा कि EVM मशीन के बारे में जो कहा जा रहा है मैं इससे सहमत नहीं हूं, क्योंकि EVM ने लोगों के वोटिंग के अधिकार को और मजबूत किया है। उन्होंने कहा कि पहले जब वोटिंग पेपर पर होती थी तो बोगस वोट पड़ते थे, साथ ही बूथ भी लूट लिए जाते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है। नीतीश ने कहा कि सभी बूथों पर वीवीपैट होगा तो सब कुछ सही होगा। उन्होंने कहा कि वोटिंग की पर्ची को भी एक-एक घर में बांटने की जरूरत है और जिस घर में इसे दिया जाए उससे रिसीविंग भी लेना चाहिए। मालूम हो कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन हैकिंग को लेकर अमेरिकी एक्सपर्ट के दावे के बाद से देश भर में विपक्ष इस मशीन पर सवाल खड़े कर रहा है। इस मामले में केंद्रीय IT मंत्री रविशंकर प्रसाद ने मंगलवार को राजधानी दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित किया। प्रसाद ने इस प्रेस वार्ता में कांग्रेस पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि EVM हैकिंग पर लंदन में हुए कार्यक्रम को कांग्रेस ने प्रायोजित किया था। उन्होंने कहा कि आगामी लोकसभा चुनाव में कांग्रेस की हार तय है और इसलिए कांग्रेस अभी से हार के बहाने ढूंढने में जुट गई है। IT मंत्री रविशंकर प्रसाद ने इन दावों पर कहा कि कल लंदन में सर्कस हुआ था, यह कांग्रेस की तरफ से प्रायोजित पॉलिटिकल स्टंट था। पटना से AjayaBharat के लिए कुमार गौतम की रिपोर्ट।
यूट्यूब चैनल की दुनिया में सबसे तेजी से उभरता नाम AjayaBharat। देश दुनिया की हर खबर से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें।